हम tense का प्रयोग कैसे करें? Tense सीख भी लिया लेकिन उसको यूज़ नहीं कर पाते स्पोकन English के लिए। आज मैं उसी पर बात करूंगा। पहला tense present indefinite tense, present simple tense भी इसको बोलते हैं। स्पोकन English पर यह फ्रीक्वेंटली यूज tense है। इस tense का प्रयोग बेसिकली हम अपनी डेली एक्टिविटीज, अपनी आदतें, हम जो काम रोज करते हैं उस पर करते हैं। एक चीज़ और यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगा, हम हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स में सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम आती है कि हम उसकी पहचान के आधार पर present indefinite tense की पहचान क्या है, वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं, उस प्रकार से सीखते हैं, जिससे स्पोकन English में समस्या होने लगती है। इसलिए मैं आपसे यदि कहूँ कि यदि महाराष्ट्र में, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, विदेशों में जहाँ पर लोकल लैंग्वेज हिंदी नहीं है, तो वहाँ पर tense कैसे सीखते हैं? महाराष्ट्र में तो मराठी बोलता है, हिंदी उनको आता ही नहीं। बंगाल में हिंदी मालूम ही नहीं, तमिलनाडु में हिंदी मालूम ही नहीं, तो वाक्य के अंत में ता है, ती है, कैसे समझ में आएगा? इसलिए tense को दूसरे तरीके से समझें, उसके यूनिवर्सल अप्रोच को समझें और यूनिवर्सल तरीके से समझें। तो इसलिए मैंने आपसे कहा कि इसका जो हम डेली एक्टिविटीज़ करते हैं, अपनी आदतें और जो हम रोज़ काम करते हैं, अपनी डेली रूटीन्स, यूनिवर्सल फैक्ट्स, इस पर present indefinite tense का प्रयोग होता है। जैसे I usually wake up five o'clock early in the morning, मैं सामान्यतः सुबह पाँच बजे उठता हूँ। I usually wake up five o'clock early in the morning. इसके नियम यदि आपसे मैं कहूँ कि आई, वी, दे, यू के साथ वर्ब का पहला फॉर्म और ही, सी, इट, नेम के साथ वर्ब का पहला फॉर्म और यस या ई एस लगेगा बस। यदि आपने इस चीज़ को समझ लिया तो आप present indifinite अच्छे तरीके से समझ लेंगे। आप सिंपल समझें, मैं रोज शाम को टीवी देखता हूं, I watch TV daily in evening, simple. आप जो काम रोज करते हैं वो सबको आप डेली रूटीन में भी इसी प्रकार से बोल सकते हैं, वो सब present indifinite में ही आते हैं। मैं सामान्यतया दो रोटी खाता हूं, I usually eat two chapatis, simple. यदि इसको नेगेटिव सेंटेंस बोलते हैं तो जो मैंने बोला आई, वी, दे, यू, इनके साथ डू नॉट और बाकी ही, सी, इट और नेम के साथ डज नॉट, सिंपल। वह कभी झूठ नहीं बोलता, ही नेवर स्पीक्स लाइज।
राम रोज दो घंटे पढ़ता है। Ram studies daily two hours. आप सेंटेंस को सबसे इंपॉर्टेंट है अपने दैनिक जीवन पर एसोसिएट करना सीखें। जो काम आप रोज करते हैं उसको मैं कैसे आप present indifinite बोल पाएंगे, वो सब present indifinite में आते हैं। आपकी जो डेली रूटीन कि मैं लैपटॉप पर अपना काम करता हूं, I work my daily work in laptop, simple है। तो आप समझ गए। इसमें यस और यस का एक जो फार्मूला है उसको भी समझ लेते हैं। जब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, जब यस यस लगाना होता है ही सी it name के साथ, तो आपको यस यस लगाना पड़ता है। तो जब वर्ब में वर्ब का आखिरी वर्ड्स यस या एस एच रहेगा, वाई रहेगा, तो हमको यस या ई एस लगाना होगा। आप सेंटेंस को अपने से एसोसिएट करके बोलेंगे तो आपको ये बोलना बहुत आसान हो जाएगा present indifinite.